Hey guys, wheels and miles की एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम अनिकेत है और आज की वीडियो में ना मैं Tata harrier के बारे में बात करने वाला हूँ, इसके सारे Features के बारे में, सारी चीज़ों के बारे में मैं बात करने वाला हूँ। तो मेक श्योर आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो इसे सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिए ताकि मैं आप तक ऐसी बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव कंटेंट लेकर आ सकूँ। और आप मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हो, वहाँ पर मैं सारी अपकमिंग वीडियोज़ की अपडेट्स डालता हूँ।
तो इस वक्त मैं हूँ Trident TATA Motors शोरूम में, जो कि Andheri West में है। अगर आपको कोई भी TATA Motors की गाड़ी खरीदनी है या टेस्ट ड्राइव लेनी है तो आप इस शोरूम को ज़रूर विजिट कीजिए। शोरूम का एड्रेस और कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में।
तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं Tata harrier का कंप्लीट डिटेल्ड REVIEW.
आज मैं बात करने वाला हूँ Tata Harrier के बारे में। Harrier का ये डुअल टोन वेरिएंट मेरे पास है, टॉप मॉडल वेरिएंट मेरे पास है। तो शुरुआत करते हैं इस गाड़ी के चाबी से। तो यहाँ पर आपको कुछ ऐसी रिमोट कीज मिल जाती है। यहाँ पर चार चीज़ें मिल जाती है, लॉक, अनलॉक, हेडलैम्प ओपन करने के लिए और टेल गेट रिलीज करने के लिए ये बटन मिल जाता है। और पीछे की तरफ आपको मिल जाता है एक टाटा का लोगो। चाबी फील करने में बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम लगती है, काफ़ी बड़ी भी है और आपको लगता है कि इतनी बड़ी गाड़ी चला रहे हो तो यार चाबी भी काफ़ी अच्छी होनी चाहिए। तो क्वालिटी के मामले में चाबी की क्वालिटी भी बहुत ही अच्छी रखी गई है। बात कर लेते हैं लुक्स की, तो Harrier के लुक्स बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है, चाहे वो फ्रंट से हो, साइड से हो, पीछे से हो, सारी ही जगहों से ही काफ़ी प्रोपोर्शनेट लगती है गाड़ी। यहाँ पर आपको मिल जाते हैं L E D D R Ls यानी कि डे टाइम रनिंग एल ई डीज़, और यहाँ पर प्रोजेक्टर हेडलैम्प का सेटअप दिया गया है। यहाँ पर हाई बीम लो बीम का कंप्लीट सेटअप आपको मिल जाता है। फॉग लैम्प भी इसी यूनिट के अंदर इंटीग्रेटेड है। इस तरफ आपको मिल जाता है एक फॉग लैम्प और यहाँ पर पियानो ब्लैक ग्रिल मिल जाती है, फ्रंट ग्रिल, और पैटर्न देख पा रहे होंगे। यहाँ पर हालांकि आपको क्रोम इंसर्ट नहीं मिलती है, जो कि बहुत ही अच्छी चीज़ है। मैं एक ऐसा इंसान हूँ जिसे ज़्यादा क्रोम वगैरह पसंद नहीं है, तो मेरे हिसाब से, मेरे चॉइस के हिसाब से तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ है। और इस पर पियानो ब्लैक इंसर्ट ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। यहाँ पर क्रोम वगैरह की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पर बात करें नीचे की, तो यहाँ पर ब्लैक फिनिश में आपको एक स्किड प्लेट टाइप मिल जाती है। यहाँ पर एक ब्लैक इंसर्ट मिल जाता है। इस तरफ नंबर प्लेट लगाने के लिए जगह है।
बॉनेट हुड काफ़ी ऊंचा है, जो एक इसको एक मस्कुलर स्टांस दे रहा है। और यहाँ पर भी बॉनेट हुड के ऊपर आप देख पाए होंगे कि काफ़ी सारे कट्स एंड क्रीजेस दिए गए हैं। अच्छी चीज़ ये है कि यहाँ पर आपको नॉर्मल नहीं बल्कि एरो ट्विन वाइपर्स मिल जाते हैं, जिसकी वजह से आपकी जो विंडशील्ड है काफ़ी बेहतर तरीके से क्लीन हो जाएगी। अब साइड प्रोफाइल की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको साइड प्रोफाइल में टर्न इंडिकेटर्स ORVM के ऊपर मिलता है, ORVM piano black finish में दिया गया है। और Harrier की जो सिग्नेचर, अ, क्रोम लाइनिंग है, यहाँ पर Harrier लिखा गया है और ये क्रोम जो लाइनिंग है ये कंप्लीट वहाँ से रन होके आगे तक मर्ज हो जाती है। ये काफ़ी खूबसूरत लगती है, काफ़ी एक अच्छा लुक दे रही है इस गाड़ी को। और टायर प्रोफाइल की बात करें उससे पहले बात कर लेते हैं। इस गाड़ी में आपको मिल जाते हैं फ्रंट में डिस्क ब्रेक, रेयर में drum brake, ABS, EBD, brake assist, सारे सेफ्टी Features दिए गए हैं, ट्रैक्शन कंट्रोल वगैरह सारी चीज़ें मिल जाती है। आपको ड्राइव मोड्स भी इस गाड़ी में उपलब्ध कराए गए हैं, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। और टायर प्रोफाइल की अगर बात करें तो यहाँ पर काफ़ी बड़े टायर्स दिए गए हैं। यहाँ पर आपको मिल जाते हैं two thirty five by sixty five seventeen inch के एलॉय Wheels. ये डायमंड कट एलॉय Wheels है जो कि काफ़ी खूबसूरत लग रहे हैं। इसका डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छा रखा गया है। और यहाँ पर साइड में अगर आप देखोगे तो यहाँ पर कंप्लीट साइड बॉडी क्लैडिंग भी मिल जाती है ब्लैक कलर में। यहाँ पर ये जो क्रोम डोर हैंडल्स है ये काफ़ी अच्छे लगे मुझे। यहाँ पर क्रोम कम्प्लीटली लगाया नहीं गया है, लेकिन इंसर्ट अंदर की तरफ यहाँ पर दिया गया है। और यहाँ पर रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है। ऊपर की तरफ देख ही पा रहे होंगे शार्क फिन एंटीना है। और यहाँ पर इस गाड़ी की हाइट भी काफ़ी अच्छी रखी गई है और ऊपर से ग्राउंड क्लियरेंस भी बहुत ही शानदार रखा गया है। तो ऑफ रोडिंग का अगर शौक होगा आपको, इस गाड़ी से आप ऑफ रोडिंग वगैरह भी कर सकते हो। हल्की फुल्की ऑफ रोडिंग ज़रूर की जा सकती है इस गाड़ी से। हालांकि हार्डकोर ऑफ रोडिंग के लिए तो नहीं बनाई गई है, फोर बाय फोर नहीं आता है इसमें, लेकिन हल्की फुल्की ऑफ रोडिंग आप इस गाड़ी से भी कर सकते हो। चलते हैं पीछे की तरफ, तो यहाँ पर एलईडी यूनिट दिया गया है टेल लैंप के लिए। और यहाँ पर जो टर्न इंडिकेटर है वो नॉर्मल हेलोजन बल्ब के साथ मिलता है। और यहाँ पर पियानो ब्लैक एलिमेंट का इस्तेमाल किया गया है जो कि कंप्लीट पीछे रेयर में रन होता है। तो काफ़ी कमाल का लगता है ये भी। यहाँ पर भी टाटा ने जो अच्छी चीज़ की है वो कि क्रोम का इस्तेमाल कम से कम रखा है, जिसकी वजह से ये गाड़ी की लुक्स ना और भी ज़्यादा एनहांस हो रही है। ऊपर की तरफ हाई माउंट स्टॉप लैंप है, यहाँ पर रेयर वॉशर है, वाइपर डिफॉगर सारी चीज़ें मिल जाती है आपको। यहाँ पर वोकल फॉर लोकल का बैच मिल जाता है क्योंकि ये गाड़ी भारत में बनाई गई है, इंडियन प्रोडक्ट है, तो ये टैग तो बनता है। यहाँ की बात करें तो यहाँ पर आपको टाटा का लोगो मिलता है। एक और अच्छी चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, यहाँ पर देखो, ये आप देख पा रहे हो शेर बनाए गए यहाँ पर। ये सारे छोटे मोटे एलिमेंट्स देकर ना इसे एक प्रीमियम टच देने की कोशिश की गई है जो कि काफ़ी अच्छा भी लग रहा है और है ही ये वाकई में कार प्रीमियम ही है। यहाँ पर रिवर्स पार्किंग कैमरा मिलता है, नंबर प्लेट लगाने के लिए जगह है, नीचे ब्लैक एलिमेंट मिल जाता है बम्पर की तरफ। और यहाँ पर इस गाड़ी में दो रिवर्स पार्किंग सेंसर्स भी दिए गए हैं, एक इस तरफ है और एक इस तरफ है। और यहाँ पर रिफ्लेक्टर्स जो है वो मिल जाते हैं। ये फेक एग्जॉस्ट है, ये रियल एग्जॉस्ट नहीं है। रियल एग्जॉस्ट जो है वो आपको नीचे की तरफ देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर कहीं पर तो है, इस तरफ है रियल एग्जॉस्ट। और यहाँ पर आपको स्पेयर व्हील जो है वो मिलता है, नीचे की तरफ माउंटेड है स्पेयर व्हील। तो स्पेयर व्हील एक्सेस करने के लिए आपको नीचे की तरफ से एक्सेस करना होगा। अब रेयर डोर की अगर बात करें तो विंडो साइज बहुत अच्छी है। यहाँ पर डुअल टोन मिल जाता है, ब्लैक एंड ब्राउन कलर में फिनिश मिल जाता है। सॉफ्ट टच मटेरियल दिया गया है, ये कंप्लीट मटेरियल जो है ये सॉफ्ट टच मटेरियल है, फील करने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। ये हार्ड प्लास्टिक है लेकिन कलर और टेक्सचर बहुत ही अच्छा है। यहाँ पर सिल्वर इंसर्ट्स दिए गए हैं, जे बी एल के स्पीकर्स मिल जाते हैं आपको। और यहाँ पर आपको रेयर पावर विंडो का स्विच मिलता है, डोर ओपन करने के लिए हैंडल मिल जाता है, नीचे स्टोरेज स्पेस मिलती है। यहाँ पर भी मोबाइल रखने के लिए जगह दी गई है, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। और नीचे स्पीकर की प्लेसमेंट मिल जाती है। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें रेयर डोर के ऊपर मिल जाती है। फ्रंट का भी चीज़ सारा देख लेते हैं आप। फ्रंट डोर भी काफ़ी वाइड ओपनिंग है वैसे इन डोर्स की भी, वो भी मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पर आप देख पाओगे
कि डोर्स की ओपनिंग ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 90 डिग्री है। हालांकि आगे के दरवाजे की तो इतनी ज़्यादा ओपनिंग की ज़रूरत होती नहीं है, लेकिन पीछे के दरवाजे की ओपनिंग ज़्यादा ज़रूरी होती है और जो कि काफ़ी अच्छी है। यहाँ पर इंग्रेस इग्रेस में आपको कोई भी परेशानी वगैरह नहीं होगी। बात कर रहा था मैं आगे के दरवाजे की कि तो यहाँ पर भी आपको सॉफ्ट टच मटेरियल दिया गया है। कंप्लीट यूनिट जो है ये सॉफ्ट टच मटेरियल के साथ दिया गया है। मटेरियल की क्वालिटी फिट एंड फिनिश बहुत ही अच्छी है। इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से इसकी फिट एंड फिनिश वगैरह काफ़ी बेहतरीन रखी गई है, टॉप नॉच रखी गई है मेरे हिसाब से। ऊपर की तरफ ओ आर वी एम के कंट्रोल्स मिल जाते हैं, फोल्ड अनफोल्ड और ओ आर वी एम आप इलेक्ट्रिकली एडजस्ट वगैरह भी यहीं से कर सकते हो। नीचे स्पीकर की प्लेसमेंट है, यहाँ पर स्टोरेज स्पेसेस है, यहाँ पर पावर विंडो के कंट्रोल्स और door unlock, window unlock and lock के कंट्रोल्स इस तरफ मिल जाते हैं। तो ये कुछ सारी चीज़ें हैं आपको फ्रंट डोर में मिलती है। अब बात कर लेते हैं ड्राइवर साइड सीट की, तो यहाँ पर आपको इलेक्ट्रिक एडजस्टमेंट के साथ ये सीट मिल जाती है। सिक्स वे इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल है, टू वे मैनुअली एडजस्टेबल है। यहाँ पर आप आगे पीछे ऊपर नीचे और इसका रिक्लाइन एंगल जो है वो इलेक्ट्रिकली एडजस्ट कर सकते हो और इसका हेडरेस्ट जो है वो आपको मैनुअली ऊपर या नीचे करना होगा। ये सीट जो है ये लेदरेट फिनिश के साथ मिलती है, परफोरेशंस के साथ दी गई है जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है और क्वालिटी बहुत ही अच्छी रखी गई है, कुशनिंग वगैरह भी काफ़ी अच्छी रखी गई है। यहाँ पर जो लंबार सपोर्ट है, जो साइड की बोल्स्टरिंग वगैरह है, ये भी काफ़ी अच्छी रखी गई है। तो लॉन्ग ट्रिप्स पर भी अगर आप इस गाड़ी में ड्राइवर सीट पर बैठकर जाते हो ना तो थकावट बिल्कुल भी आपको महसूस नहीं होने वाली है। तो अब मैं आ चुका हूँ इस गाड़ी के रेयर सीट के ऊपर और जो फ्रंट सीट है ना अपने ड्राइविंग पोजीशन के हिसाब से एडजस्ट नहीं की है, लेकिन काफ़ी पीछे की तरफ रखी है। उसके बावजूद भी आप देख पाओगे नी रूम बहुत ही शानदार मिल रहा है। लगभग पाँच इंच, पाँच साढ़े पाँच इंच के आसपास का नी रूम यहाँ पर मिल रहा है। लेग रूम में भी कोई शिकायत नहीं है, पैर कंप्लीट अंदर जाते हैं, लेग रूम में बिल्कुल भी कोई प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं है। मैं बड़े आसानी से अपने पैर मूव अराउंड कर पा रहा हूँ। और यहाँ पर आपको ड्राइवर सीट के पीछे और को ड्राइवर सीट के पीछे मैप पॉकेट्स मिल जाते हैं, कुछ सामान वगैरह आप यहाँ पर रख सकते हो। अंडर थाई सपोर्ट भी काफ़ी अच्छा है, बहुत ही अच्छा है एक्चुअली मेरे हाइट के लिए बहुत ही अच्छा अंडर थाई सपोर्ट है। अब आप सोच रहे होंगे कि इसके रेयर एसी वेंट्स यहाँ पर दिख नहीं रहे, तो इस गाड़ी में रेयर एसी वेंट्स है या नहीं, तो ज़रूर है। रेयर एसी वेंट्स इस तरफ दिए गए हैं। बी पिलर जो है उसके ऊपर आपको रेयर एसी वेंट्स मिल जाते हैं, यहाँ से आप इसे एडजस्ट वगैरह भी कर सकते हो। यहाँ पर मिल जाती है स्टोरेज स्पेस, मोबाइल वगैरह रख सकते हो। यहाँ पर इस तरफ सिल्वर इंसर्ट भी देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर नीचे चार्जिंग पोर्ट्स दिए गए हैं, दोनों ही यूएसबी चार्जिंग पोर्ट यहाँ पर दिए गए हैं। जो सेंटर टनल है वो यहाँ पर इतना ज़्यादा बड़ा नहीं है, लेकिन थोड़ा ऊंचा ज़रूर है। अब हेडरूम की अगर बात करें तो मेरी हाइट फाइव टेन है, हेडरूम सफिशिएंट है मेरे लिए, लगभग डेढ़ से दो इंच का हेडरूम यहाँ पर मिल रहा है। इस गाड़ी में सनरूफ है इसलिए हेडरूम थोड़ा सा कम है। विदाउट सनरूफ वाली गाड़ी अगर आप लेते हो तो हेडरूम और भी ज़्यादा मिलेगा आपको, लगभग दो ढाई इंच के आसपास का हेडरूम आपको मिल जाएगा, लेकिन इतना भी सफिशिएंट है। छः फीट या छः फीट के ऊपर हाइट वाले भी बंदे अगर यहाँ पर बैठते हैं रेयर सीट के ऊपर, उनको भी कोई तकलीफ नहीं होने वाली है। अच्छी चीज़ ये है कि यहाँ पर आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं दोनों ही रेयर पैसेंजर्स के लिए। बीच में आपके कंफर्ट के लिए मिल जाता है arm rest with two cup holders in it, और आर्म रेस्ट की साइज भी काफ़ी अच्छी है, बड़े आसानी से यहाँ पर हाथ वगैरह रखे जा सकते हैं।
ओवरऑल सीट का कंफर्ट, सीट की कुशनिंग, सीट का रिक्लाइन एंगल बहुत ही ज़बरदस्त है। इस गाड़ी में आप लंबे ट्रिप्स पर भी बड़े आसानी से जा सकते हो, आपको बिल्कुल कोई भी थकावट महसूस नहीं होगी। यहाँ पर आपको पीछे की तरफ ग्रैब हैंडल्स भी मिल जाते हैं, इस तरफ दोनों ही रेयर पैसेंजर के लिए और को ड्राइवर के लिए भी आपको ग्रैब हैंडल मिलता है। और यहाँ पर आपको मिल जाते हैं कैबिन लैंप्स। इस गाड़ी में आपको सारे ही सेफ्टी Features मिल जाते हैं, तो आपको इस गाड़ी में ना अनसेफ वाली फीलिंग नहीं आएगी। ऊपर से जो डोर्स वगैरह है ना, अगर आ, कोई चाहता है कि डोर थर्ड से अपनी सेफ्टी को जज करे, जो कि 100% सही बात नहीं है, क्योंकि एनकैप रेटिंग में काफ़ी सारे क्राइटेरियाज होते हैं, सिर्फ डोर थर्ड से आप इस गाड़ी की सेफ्टी वगैरह जज नहीं कर सकते, लेकिन उसके बावजूद हम ट्राई करते हैं। थर्ड एक नंबर है, थर्ड सुन के ना एक ऐसी सॉलिड गाड़ी में बैठे हो ऐसी फील आपको जरूर आएगी। तो यही कुछ बातें हैं रेयर की। फ्रंट में चलते हैं और सारे Features के बारे में आपको मैं बताता हूँ, तो आइए चलते हैं। हाँ तो भैया अब मैं आ चुका हूँ इस गाड़ी के फ्रंट सीट के ऊपर और सबसे पहले स्टीयरिंग व्हील की बात करना चाहूँगा। नॉर्मल राउंड स्टीयरिंग व्हील है, सिल्वर इंसर्ट यहाँ पर मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको इंफोटेनमेंट कंट्रोल्स है, यहाँ पर क्रूज कंट्रोल के लिए सारे बटन्स दिए गए हैं और एम I D वगैरह कंट्रोल करने के लिए भी यहीं पर आपको बटन्स मिल जाते हैं। यहाँ पर हॉर्न दिया गया है, एयरबैग की प्लेसमेंट इसी तरफ मिल जाती है। यहाँ पर लेफ्ट साइड का जो स्टॉक है वो सारा वाइपर कंट्रोल्स के लिए है, राइट साइड का स्टॉक हेडलैम्प कंट्रोल्स के लिए है। सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है। स्पीडोमीटर जो है वो नॉर्मल एनालॉग यूनिट में मिलता है और यहाँ पर टैकोमीटर और सारी इन्फॉर्मेशन आपको एक टीएफटी स्क्रीन के अंदर मिलने वाली है, जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। यहाँ पर भी आपको एक क्रोम इंसर्ट देखने को मिल जाएगा। क्रोम इंसर्ट ऐसे आपको एसी वेंट्स के अराउंड भी मिल जाएगा देखने को। दोनों ही एसी वेंट्स के अराउंड क्रोम इंसर्ट है। पीछे की तरफ पियानो ब्लैक एलिमेंट है। बीच में सेंटर कंसोल की बात करें तो इंफोटेनमेंट सिस्टम यहाँ पर मिल जाता है आपको। अब इंफोटेनमेंट सिस्टम की बात करें ना तो काफ़ी अच्छा इंफोटेनमेंट दिया गया है। जो टच रिस्पॉन्स, टच क्वालिटी है ना वो काफ़ी अच्छी है। आप देख पा रहे होंगे जैसे ही मैं टच कर रहा हूँ वैसे यहाँ पर रिस्पॉन्स क्विक है। यहाँ पर आपको Android Auto, Apple CarPlay, Bluetooth connectivity, USB connectivity सारी चीज़ें मिल जाती है। वॉइस कमांड वगैरह भी इस गाड़ी में आपको मिल जाएगा और काफ़ी सारी सेटिंग्स वगैरह भी आपको इस गाड़ी में मिल जाएगी। तो अपने हिसाब से आप इसकी सेटिंग्स वगैरह कस्टमाइज वगैरह कर सकते हो। यहाँ पर ब्राइटनेस वगैरह भी काफ़ी अच्छी है, तो धूप वगैरह में भी आप चलाओगे तो ब्राइटनेस के रिलेटेड आपको कोई भी शिकायत नहीं होगी। ओवरऑल जो टच की क्वालिटी है, जो टच का रिस्पॉन्स वगैरह है, ये काफ़ी अच्छा लगा मुझे। यहाँ पर फिजिकल बटन्स भी दिए गए हैं। ये पूरा यूनिट जो है ये फ्लोटिंग स्क्रीन का इफेक्ट क्रिएट करता है और ये पियानो ब्लैक एलिमेंट के साथ आता है, जो कि काफ़ी एक प्रीमियम टच ऐड कर रहा है इस गाड़ी को। हालांकि यहाँ पर सॉफ्ट टच मटीरियल्स नहीं है, लेकिन ये ना स्मूथ फिनिश के साथ आता है। ये काफ़ी अच्छा लगता है, ये प्रीमियम एहसास दिलाता है आपको। ये सारी चीज़ें भी ना आपको अगर आप देखोगे तो हार्ड प्लास्टिक्स नहीं है, Kind of soft touch plastics ही यहाँ पर आपको देखने मिलेंगे। जो नॉर्मल गाड़ियों में प्लास्टिक्स आते हैं ना, उसके मुकाबले इसकी जो क्वालिटी है ना, इसके प्राइस के हिसाब से प्राइस ज़्यादा पे कर रहे हो तो क्वालिटी भी बहुत ही अच्छी आपको यहाँ पर मिलने वाली है। यहाँ पर आपको जो वुडन इंसर्ट है वो मिल जाता है, नीचे आपको सिल्वर इंसर्ट मिल जाती है। ये है ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल का एसी यूनिट के सारे बटन्स। इस तरफ भी कुछ बटन्स मिलते हैं आपको, आज़ाद लैंप वगैरह स्विच ऑन ऑफ करना होगा, economy mode, sports mode on off करना होगा आपको, तो यहाँ पर बटन्स मिल जाते हैं। अब नीचे की बात करें तो यहाँ पर ये जो पर्टिकुलर वेरिएंट है ये ऑटोमेटिक वेरिएंट है। इस गाड़ी में आपको मैनुअल ट्रांसमिशन भी मिल जाता है। ये यहाँ पर जो गियर बॉक्स है वो ह्युंडई की तरफ से सोर्स किया गया है TATA Motors ने, तो गियर बॉक्स के बारे में भी आपको कोई भी शिकायत नहीं होने वाली, काफ़ी स्मूथ ट्रांसमिशन यहाँ पर मिलता है। हालांकि ये जो गियर लीवर है इसके ऊपर काफ़ी इंटरेस्टिंग पैटर्न दिया गया है, ये एक ट्राई एरोमोटिव का पैटर्न दिया गया है जो कि बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। यहाँ पर ग्लॉसी ब्लैक फिनिश है, तो यहाँ पर अगर आप नेल्स वगैरह यूज़ करोगे या फिर आप कुछ चाबी वगैरह यहाँ पर रखते हो तो स्क्रैचेस आने की पॉसिबिलिटी इस तरफ है, और साफ भी आपको थोड़ा-थोड़ा करता रहना पड़ेगा। उसके अलावा दिखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत दिखता है ये। यहाँ पर आपको ट्रैक्शन कंट्रोल ऑन ऑफ करने के लिए, हिल डिसेंट ऑन ऑफ करने के लिए इस तरफ मोड दिया गया है। यहाँ पर वेट मोड, ड्राई मोड, ये सारी चीज़ें इस तरफ ये डायल की मदद से आप सेट कर सकते हो। यहाँ पर मोबाइल रखने के लिए जगह है और इस तरफ नीचे की तरफ आपको मिल जाता है एक यूएसबी और यहाँ पर एक ऑक्स इनपुट के लिए भी पोर्ट दिया गया है जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। आजकल ये तो देते नहीं है कार मैन्युफैक्चरर्स, ये ज़रूर दे देते हैं, तो ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ है। इसके अलावा यहाँ पर आपको ब्राउन इंसर्ट मिल जाता है। टेक्सचर बहुत ही अच्छा रखा गया है। ये जो है ये kind of soft touch material ही आप बोल सकते हैं इसे। टेक्सचर वगैरह काफ़ी अच्छा रखा गया है इस तरफ। हैंड ब्रेक लीवर थोड़ा अनकन्वेंशनल है, नॉर्मल हैंड ब्रेक लीवर की तरह नहीं है। ये एक आपको ऐसा एहसास दिलाएगा कि आप कोई एरोप्लेन के जो है वो गियर्स वगैरह लगा रहे हो, यहाँ पर लैंडिंग गियर वगैरह लगा रहे हो, ऐसा आपको फील आएगा। इसके ऊपर भी आपको पियानो ब्लैक एलिमेंट ही देखने को मिल जाएगा। तो ये आप नीचे करोगे ना तो ये कंसोल पूरा हो जाएगा। इस वक्त तो मैं नीचे नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मेरे को गाड़ी आगे नहीं मूव करवानी है इसकी। यहाँ पर पीछे की तरफ आपको दो कप होल्डर्स मिल जाते हैं, यहाँ पर सिल्वर इंसर्ट मिल जाती है साइड की तरफ, आर्म रेस्ट भी मिल जाता है, आर्म रेस्ट खुलता भी है। आर्म रेस्ट के ऊपर भी आपको कुशनिंग मिल जाती है। स्टिचिंग क्वालिटी काफ़ी अच्छी रखी गई है। ब्राउन इंसर्ट दिया गया है। ब्लैक एंड ब्राउन का जो कॉम्बिनेशन है एक अलग ही प्रीमियम फील करवाता है। यहाँ पर ग्लव बॉक्स की अगर बात करें तो ग्लव बॉक्स में भी काफ़ी डिसेंट स्पेस है। ग्लव बॉक्स की स्पेस ना TATA Motors की हर एक गाड़ियों में बहुत ज़्यादा होती है। यहाँ पर आपको टैबलेट होल्डर मिलता है, यहाँ पर ग्लव बॉक्स में भी स्पेस मिलती है, तो भरपूर सारा सामान आपका यहाँ पर रख सकते हो। ऊपर की तरफ ऑटो डिम IRVM मिलता है। प्राइस के हिसाब से ये देना ज़रूरी है, दे दिया गया है, काफ़ी अच्छी चीज़ है। और ऊपर की तरफ यहाँ पर आपको मिल जाते हैं कैबिन लैंप्स। यहाँ पर वॉइस कमांड के लिए माइक्रोफोन की प्लेसमेंट्स है और यहाँ पर सारे आपको ना सनरूफ के बटन्स वगैरह मिल जाते हैं। इस गाड़ी में पैनोरामिक सनरूफ भी आता है, जी हाँ, उसके लिए ये सारे कंट्रोल्स दिए गए हैं। हालांकि सन ग्लास होल्डर यहाँ पर नहीं दिख रहा है, लेकिन कहीं पर भी जगह नहीं दिख रही है मुझे। सन ग्लास होल्डर डालना चाहे भी तो कहाँ ही डालेंगे ये लोग।
सनवाइजर्स के ऊपर वैनिटी मिरर मिल जाता है, वैनिटी मिरर के साथ कवर भी आता है, लाइट भी दिए गए हैं, प्रीमियम फील ज़रूर करवाएगा आपको। और यहाँ पर जो ड्राइवर साइड सनवाइज़र है इसके ऊपर आपको हालांकि कुछ नहीं मिलता है, टिकट होल्डर वगैरह भी नहीं मिलता है, ना ही वैनिटी मिरर यहाँ पर मिलता है।
तो अब बात कर लेते हैं इस गाड़ी के इंजन की। और सबसे पहले मैं आपको बोनेट हुड के बारे में बताना चाहूँगा कि बोनेट हुड ना भाई साहब बहुत ही हैवी है। यहाँ पर आपको इंसुलेशन वगैरह भी अच्छे से दी गई है। तो बोनेट हुड की वेट जो है, अगर किसी को कंसर्न होगा, जानना होगा, बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। आप बोनेट हुड को ना ऐसे ऐसे उठाते रहोगे ना, आपका वर्कआउट भी हो जाएगा। अब इस गाड़ी में आपको टू लीटर का डीजल इंजन मिल जाता है। टू लीटर क्रायोटेक डीजल इंजन बोलती है TATA Motors इसे, लेकिन ये जो इंजन है ये फियाट एफ सी ए ग्रुप या जीप या जो भी बोल लो आप उसे, उससे सोर्स किया गया है। इस इंजन में आपको 168 बी एच पी की पावर और 350 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिल जाता है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये 170 क्रायोटेक दिया गया है, यहाँ पर लिखा गया है। ये तो ऊपर का हुड है जो निकाल के रखा है इस वक्त। अ, यहाँ पर आपको 168 B H P power, two से, अ, 350 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिल जाता है। काफ़ी पावरफुल इंजन ये आपको लगने वाला है। और इसकी खास बात यह है कि फ्यूल एफिशिएंसी भी काफ़ी अच्छी है। यहाँ पर आपको 16.3 किलोमीटर पर लीटर की फ्यूल एफिशिएंसी भी मिल जाती है। अब ये गाड़ी सिर्फ डीजल इंजन ऑप्शन के साथ ही आती है, पेट्रोल इंजन का अभी तक तो कोई ऑप्शन नहीं है। आगे चल के हालांकि TATA Motors इसमें पेट्रोल ऑप्शन या फोर बाय फोर वेरिएंट भी दे सकती है, तो वो तो देखना पड़ेगा, लेकिन फिलहाल आपके पास ये एक ही इंजन ऑप्शन मिल जाता है जो कि काफ़ी पावरफुल और काफ़ी अच्छा है। साथ में ये काफ़ी फ्यूल एफिशिएंट भी मिल जाएगा।
तो दोस्तों यही था मेरा आज का रिव्यू वीडियो Tata Harrier का। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक जरूर कर दीजिए। अगर आपको कोई भी सवाल होना Tata Harrier से रिलेटेड या किसी भी टू व्हीलर या फोर व्हीलर से रिलेटेड, तो आप मुझे Instagram पर पूछ सकते हैं, ईमेल द्वारा अपना सवाल पूछ सकते हैं, या फिर आप कमेंट सेक्शन में भी अपना सवाल पूछ सकते हैं। मैं आपके सारे सवालों का जल्द से जल्द जवाब देने की कोशिश करूंगा। तो फिर मिलते हैं ऐसी ही किसी अगली रिव्यू वीडियो में। तब तक के लिए drive safe, take care, bye bye.